Hello students, welcome to Magnet Brains. This is Azmeen Pathan, your science educator for class ninth and for class tenth. तो जैसे कि मैंने आपको अभी अभी बताया कि मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ क्लास नाइन्थ और क्लास टेंथ की साइंस, वो भी फुल कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स के साथ, जिसमें आपको मिलेंगे डेली प्रैक्टिस पेपर्स। और स्टूडेंट्स, अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं केजी से लेके क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं, जैसे कि M P board, U P board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और स्टूडेंट्स, अगर आपको e books and e notes चाहिए, उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से ईजिली अवेल कर सकते हैं। सो भाई विदाउट एनी फर्दर डिले शुरू करते हैं आज का धमाकेदार सेशन, जिसके अंदर हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं distance and displacement, दो बहुत ही important physical quantities distance and displacement आज का हमारा मेन टारगेट रहेंगी। अगर मैं अगर आपने ये सीख ली ना, मैं गारंटी देती हूँ आपको class eleventh and class twelfth की physics में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा डेप्थ में यूज़ होने वाला है मैकेनिक्स के अंदर, तो वरना मैकेनिक्स में हिल जाओगे, समझ में नहीं आएगा कि हो क्या गया है। तो distance and displacement आज की हमारा मेन टारगेट रहेगा। तो जल्दी से हेडिंग लगाइए नोटबुक के अंदर और भाई शुरू करते हैं हम आज का इंटरेस्टिंग सा सेशन। तो स्टूडेंट, जैसे कि आपको अच्छे से पता है कि अगर आपने मेरा प्रीवियस सेशन मिस किया है तो आपने अपना बहुत तगड़ा नुकसान किया है, क्योंकि वहां पर मैंने डिस्कस किया है motion की, मतलब कि स्टेट्स, जो physics में स्टेट्स हैं दो, motion एंड रेस्ट, मैंने वहां पर उन दो स्टेट्स को डिस्कस किया है। तो जाकर उसको जल्दी से विजिट कर लो क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपने वो विजिट नहीं किया तो भाई जल्दी से करो, मैं ये बोलूँगी आप लोगों को। अब आते हैं स्टूडेंट्स distance and displacement. तो distance and displacement बेसिकली क्या होता है, what is the difference. अब देखो, लोगों को लगता है distance distance and displacement basically same चीज होती है, बट ना, ये सेम चीज नहीं होती है। अकॉर्डिंग टू the physics ये दोनों ही अलग टर्म्स हैं और इनके दोनों के अलग ही मतलब होते हैं। तो आज उन दोनों डिफरेंस को मैं बहुत अच्छे से चमकाऊंगी, तो जल्दी से आ जाइए अब मेरे साथ। तो देखिए स्टूडेंट्स, distance क्या है बेसिकली। distance है कि मान लीजिए आपके पास यहाँ पर, वेट, देखो यहाँ पर आपके पास मान लीजिए अगर मैं बात करूँ distance की, तो distance बेसिकली क्या है, distance है कि मान लीजिए एक बच्चा है कोई जिसका नाम क्या है, कुछ भी कुछ भी नाम रख सकते हैं हम लोग, उसका नाम रिंकू है, मान लो, इमेजिन कर लो उसका नाम रिंकू है। अब वो क्या कर रहा है, वो रिंकू जो है, वो रिंकू यहाँ पर रहता है, कहाँ, अपने घर में रहता होगा फॉर श्योर। हम्म तो यहाँ पर ये उसका घर है, ये उसका घर है।
हम्म ये उसका रिंकू का घर है। डन, यस मैम ये रिंकू का घर है। अब मान लो वो यहाँ पर उसके घर के पास में ही, मतलब ज्यादा दूर नहीं है, उसके फ्रेंड का घर है। डन, ये उसके फ्रेंड का घर है। फिर मान लो उसके पास में ही, मतलब थोड़े ही distance पर उसका स्कूल है, यहाँ पर मान लो उसका स्कूल है। तो ये क्या हो जाएगा स्टूडेंट, ये किसका घर हो जाएगा, रिंकूज होम हो जाएगा, ये होम हो जाएगा ये, एंड ये रिंकू का स्कूल हो जाएगा। डन, ये क्या हो जाएगा, रिंकू का स्कूल हो जाएगा। अब बेसिकली हम क्या देखेंगे यहाँ पर कि अब ये रिंकू जो है इसको कहाँ जाना था, इसको जाना था स्कूल। distance समझा रही हूँ मैं। अब इसको यहाँ से मान लो निकल कर इसको इसके स्कूल जाना था, चलो तो ये निकला अपनी साइकिल से, ठीक है, ये निकल गया यहाँ से, ये साइकिल पे जा रहा है अपनी। अब साइकिल तो मैंने दिखाऊंगी, तो यहाँ से निकल पड़ा एंड ये पहुंचा स्कूल। ये कहा गया, ये स्कूल आ गया, बट ये डायरेक्टली स्कूल नहीं आया। अब देखो इसने क्या करा, इसने चालाकी दिखाई, ये घर से बोलकर निकला कि ये स्कूल जा रहा है, बट ये घर से स्कूल नहीं गया। ये कहाँ गया, ये पहले गया अपने फ्रेंड के घर पे। कहाँ गया ये, पहले अपने फ्रेंड के घर पे गया। अब फ्रेंड का घर भी स्कूल वाले रास्ते में पड़ता था ये, इसलिए और बच गया, वरना पापा देख ले तो पिटता ही बढ़िया करके। तो इसने क्या करा, इसने घर पे बोला मैं स्कूल जा रहा हूँ, बट ये ऐसा नहीं किया इसने, ये घर से निकला और ये पहले गया अपने फ्रेंड के घर पे। फिर इसने अपने फ्रेंड के घर पे जाकर, यहाँ पे मान लो ये आ गया, इसने अपने फ्रेंड के घर पे जाके, इसको रेड बनाती हूँ, मैंने रेड यूज किया है यहाँ पे। जब अपने जब ये अपने फ्रेंड के घर गया तो इसने अपने फ्रेंड के घर से अपने फ्रेंड को पिक कर लिया, पिक किया। अब ये दोनों मिलकर गए स्कूल। अभी दोनों मिलकर कहाँ गए, स्कूल गए। तो ये जो टोटल मतलब ये जो टोटल इसने कवर किया है ना सारा का सारा, पहले अपने घर से निकला, फ्रेंड के घर गया, फिर फ्रेंड के घर से कहाँ गया ये रिंकू, मतलब फिर अपने स्कूल गया, ये जो है ये टोटल जो भी है ये है distance.
इसी को हम पाथ लेंथ भी बोलते हैं। पाथ लेंथ is basically कि जो पाथ कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी बॉडी कवर कर रही है आ, क्या distance के टाइम, मतलब distance के टाइम पे नहीं, motion के टाइम पे। समझ गए वाला पॉइंट आप लोग समझ गए? तो this is basically path length भी आप इसको बोल सकते हैं, पाथ लेंथ। तो पाथ लेंथ क्या है? The path followed by, मतलब distance के टाइम पे जो पाथ फॉलो करती है कोई बॉडी या फिर कोई ऑब्जेक्ट, उसी को हम पाथ लेंथ बोलते हैं या फिर distance बोलते हैं। तो मान लो, इमेजिन करो कि यहाँ पर आ, इन दोनों के बीच में जो गैप था, मतलब रिंकू के होम के और रिंकू के जो फ्रेंड के घर के बीच का जो distance था, मतलब कि जो गैप था वो मान लो था सिक्स किलोमीटर्स, सिक्स किलोमीटर्स था। अब मान लो रिंकू के घर, फ्रेंड के घर से स्कूल तक का distance था आपका सेवन किलोमीटर। कितना था? सेवन किलोमीटर था। समझ गए वाला पॉइंट? तो अगर मैं बोलूं आपसे कि रिंकू ने टोटल कितना distance कवर किया, तो रिंकू ने टोटल distance कितना कवर किया स्टूडेंट्स? रिंकू ने टोटल distance कवर करा, पहले वो छह किलोमीटर कहाँ गया अपने फ्रेंड के घर, तो सिक्स, फिर उसका उसके घर से, उसके फ्रेंड के घर से सात किलोमीटर और स्कूल था उसका, तो सिक्स प्लस सेवन क्या स्टूडेंट्स कितना हो जाएगा आपका? सिक्स प्लस सेवन वो कवर कर रहा था। हम्म तो मतलब कि वो थर्टीन किलोमीटर उसने distance कवर किया। तो हम क्या बोलेंगे कि रिंकू का जो पाथ लेंथ है वो कितना था? थर्टीन किलोमीटर था। तो बेसिकली distance क्या है? Total length, total length cover covered by an body. जब एक जब एक बॉडी कोई भी टोटल लेंथ को कवर करेगी तो वो हम उसको क्या कंसिडर करेंगे? distance कंसिडर करेंगे। क्या कंसिडर करेंगे स्टूडेंट्स? distance कंसिडर करेंगे। समझ में आई वाली चीजें नहीं समझ में आई? जल्दी से बताओ, आया आप लोगों को distance समझ में? अब displacement क्या है? ये तो distance हो गया। displacement होता है basically the shortest distance covered by an object या फिर बॉडी। शॉर्टेस्ट distance, सबसे छोटी distance जो उसने कवर करी है। अब जैसे मान लो इसी में देखो, इसी वाले में देखो, तो इसी वाले में तुम बोलोगे ma'am distance and shortest distance देखो क्या है। उसको बेसिकली कहाँ जाना था, उसका मेन टारगेट घर से बोल के क्या निकला था कि स्कूल जाना, स्कूल जाना ही था ना उसका मेन टारगेट। तो मतलब मैम उसकी शॉर्टेस्ट distance उसके घर से स्कूल तक की distance है बेसिकली, बात खत्म। सबसे शॉर्टेस्ट distance उस ऑब्जेक्ट के रेफरेंस पॉइंट से लेके उस ऑब्जेक्ट के उस पॉइंट तक जहां तक उसको जाना है। तो अब हम देखेंगे कि अगर मैं इसका displacement पूछूं तो displacement बेसिकली क्या है? displacement है, अगर मैं यहीं पे लिख दूं displacement, displacement बेसिकली है shortest distance covered by an body, by an object या फिर बॉडी, बाय एन ऑब्जेक्ट और बॉडी। समझे वाला पॉइंट? समझे नहीं समझे वाला पॉइंट? तो this is basically the difference between the displacement and distance. अब मान लो अब आप बोलेंगे मैम शॉर्टेस्ट distance, तो यार एक बात बताइए ना मैम, रिंकू के होम से उसका स्कूल तेरह किलोमीटर ही है, मान लो टोटल तेरह किलोमीटर है, तो इस केस में हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे distance, यहाँ पे distance और displacement इक्वल हो गया। बट मान लो इमेजिन करो, अब एक और केस देती हूँ, पहले इसका स्क्रीनशॉट लो। अब मान लो मैंने आपको एक केस दिया कि रिंकू निकला, ओके मैम रिंकू निकला। अब रिंकू को जाना था स्कूल, स्कूल रिंकू के घर से कितना है, रिंकू होम ये रहा और रिंकू का स्कूल वो बेसिकली थर्टीन किलोमीटर है। कितना है? थर्टीन किलोमीटर है बेसिकली, वो थर्टीन किलोमीटर। बट रिंकू ने ऐसा नहीं किया, रिंकू डायरेक्ट नहीं गया। रिंकू कैसे गया? पहले रिंकू गया अपने फ्रेंड के घर पे, फ्रेंड्स होम गया, ये इसके घर से पड़ा कम से कम छह किलोमीटर, चलो मान लो ये छह किलोमीटर पड़ गया, डन। अब ये दोनों मिलके अब ये दोनों मिलके कहाँ गए? ये दोनों गए कहीं पे आ, पार्क में खेलने के लिए। अब बोलोगे मैम स्कूल जाने से पहले पार्क में खेलने जा रहे हैं, हाँ भाई जल्दी निकल गए होंगे। हम्म अब जब फ्रेंड के घर आ रहा है तो ऑलरेडी प्लान करके आया होगा ना। तो मान लो ये इसके घर से था दो किलोमीटर, अब पार्क से इनका जो स्कूल था वो था कम से कम आपका दस किलोमीटर। क्या था? दस किलोमीटर। तो अब अगर मैं आपसे इस केस में पूछूं कि कितना distance है और कितना displacement है, मतलब कि distance क्या है, total length covered by an body, covered by a body, और displacement क्या है, shortest length covered by a body. समझे? Yes ma'am. तो अब अगर मैं यहाँ पे distance और displacement को लिखूंगी तो दोनों ही अलग केस है। अब अब distance क्या होगा और displacement क्या होगा अब आप खुद ही बता सकते हैं। अब I hope आपको ये कॉन्सेप्ट चमक चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको कॉन्सेप्ट चमक चुका है। तो अब देखो distance क्या होगी, distance होगी मैम ये टोटल लेंथ जो कवर करिए इसने घूम घाम के, अब घर पे क्या बोल गए हैं हमें क्या पता, बाहर क्या कर रहे हैं हमें क्या पता। हाँ, तो हम ये देखेंगे six plus two plus ten, तो ये कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, एटीन किलोमीटर। और displacement क्या है basically the shortest length, the shortest length मतलब सबसे छोटी distance जो है, तो मतलब कि ये हो जाएगा आपका थर्टीन किलोमीटर। तो अब डिफरेंस चमका कि distance and displacement में क्या डिफरेंस होता है। यस मैम, अब हमें क्लियर हुआ है। तो physics के अकॉर्डिंग distance and displacement में ये डिफरेंस होता है।
आ जाओ अब मैं आगे, स्क्रीनशॉट लो इसका। चलो आप देखो तो students, distance travelled and displacement, the word distance and displacement are used in same sense, but in physics these two words have a different meanings. But physics में इसके दो डिफरेंट मीनिंग होते हैं। अभी अभी पीछे चमकाया मैंने आपको meaning. Done. Let us understand this difference by taking an example. अब एक एग्जांपल और ले लेते हैं स्टूडेंट्स। देखिए यहाँ पर अब हम एग्जांपल देखेंगे, रुको ये फिगर भी अभी समझ में आएगी। Suppose a man lives at a place A. Okay, मान लो, इमेजिन कर लो कि एक आदमी है, एक आदमी है जो ए प्लेस पर रह रहा है। कहाँ रह रहा है? ए प्लेस पर। तो इस फिगर में देखें हम लोग, वो ए प्लेस ही हो जाएगा इसका। This is the A place. Done. Yes ma'am, this is the A place. अब and he has to reach another point, another place C. अब इसको सी प्लेस पर पहुंचना है। Okay done. But first he has to meet his friend living at a place B. But उस सी प्लेस पे पहुंचने से पहले इसे अपने एक फ्रेंड से भी मिलना है जो बी प्लेस पर रहता है। तो पहले ये कहाँ जाएगा? इसका डायरेक्ट रास्ता था ए से सी पे जाने का, बट इसने क्या करा, ये पहले ए पे ए से बी पे गया, फिर ये बी से सी पे जाएगा for sure. Now the man starts from point A and travel distance of five kilometre to reach B. Okay, अब ये बोल रहे हैं कि वो जो आदमी है वो ए पॉइंट पे था, अब वो इस ए पॉइंट से वो पांच किलोमीटर चला बी पर पहुंचने के लिए। Done, okay ma'am. And then travels another three kilometre from B to reach C. अब मान लो इस बी से इस बी से मान लो वो अब सी पॉइंट पे गया थ्री किलोमीटर और चल के, कितना चल के स्टूडेंट्स? थ्री किलोमीटर और चल के। Done, okay ma'am. To reach C. Thus the man goes along the path A B C. Okay, अब ये ए बी सी पाथ पे गया, शोज बाय अ, अभी दिखाऊंगी मैं। The length of the path A B C gives us the actual distance travelled by man. अब ये जो ए बी सी है ये तो टोटल लेंथ हो गई ना इसकी, टोटल लेंथ। हम्म अब मैं इसको ऐसे ना बना के ऐसे बनाऊंगी। देखो मान लो ये ए से बी पे गया जो पांच किलोमीटर था, फिर ये बी से सी पे गया जो थ्री किलोमीटर था इसके घर से, कितना था? थ्री किलोमीटर था। अब यहां से एक्चुअल distance मिल जाएगी ए बी सी। ये जो ए बी सी है स्टूडेंट, ये तो इसकी एक्चुअल लेंथ है ना जो इसने ट्रेवल करी है, वही path length, actual path length यही है इसकी। तो मतलब मैम इसने टोटल कितना distance कवर किया? Eight kilometre. कितना किया स्टूडेंट्स? एट किलोमीटर distance को कवर किया। Yes ma'am. Thus the distance traveled by a body is the actual length of the path covered by moving body irrespective of the direction in which the body travels. हम यहाँ पर देखो एक पॉइंट आप देखोगे, distance के टाइम पर हम कभी भी डायरेक्शन की बात नहीं करते। मतलब अगर आपने ये बता दिया ना कि ये बंदा आठ किलोमीटर गया है तो हम मान लेंगे हाँ भैया वो distance है उसके आठ किलोमीटर की। बट अगर ये बात आपने displacement में बोल दी ना तब हम नहीं मानेंगे। displacement में डायरेक्शन लगती है मैग्नीट्यूड के साथ, और displacement में सिर्फ distance में सिर्फ मैग्नीट्यूड लगता है। अब मैग्नीट्यूड क्या है? मैग्नीट्यूड is this value, ये जो वैल्यू है, मान लो आपने बोला एट किलोमीटर, हमने मान लिया सिर्फ मैग्नीट्यूड ही काम करेगा distance में। बट अगर मैंने बोला displacement में एट किलोमीटर, मानेंगे नहीं। वो बोलेंगे एट किलोमीटर कौन सी डायरेक्शन में, ईस्ट में, वेस्ट में, नॉर्थ में, साउथ में, कौन सी डायरेक्शन में। तो अगर आप बोलोगे एट किलोमीटर ईस्ट में, तब बोलेंगे इतना उसका displacement है। तो बेसिकली ये जो चीज़ है ना, ये जो मैंने अभी आपसे बोली, वो मैं आपको बताऊंगी जब मैं आपको फिजिकल क्वांटिटीज पढ़ाऊंगी, तो don't worry, बिल्कुल भी घबराओ मत, समझे वाला पॉइंट। अब देखो इस फिगर को ही देख लो आप, यहाँ पर आपका ये बंदा ए पर था, ए प्लेस पर था, अब इसको जाना था सी पर। अब मान लो ये ए से सी पर चार किलोमीटर में पहुंच जाता सिर्फ, बट इसने क्या करा, इसने क्या करा, इसको पहले बी, ये पहले बी पे गया जो पांच किलोमीटर था इसके घर से, फिर उस बी पॉइंट से तीन किलोमीटर था इसका वो सी प्लेस, डन। तो ये जो है ना, ये वाली जो लेंथ थी, ये ये तो इसकी distance थी, टोटल टोटल जितना भी इसने पाथ कवर करा है वो distance होती है, टोटल पाथ। जैसे फाइव प्लस थ्री तो एट किलोमीटर इसने distance कवर किया, बट displacement क्या होगा, the shortest distance. तो देखो शॉर्टेस्ट distance निकालने के लिए, displacement निकालने के लिए आपको क्या करना होता है, अगर आपके पास कर्वी रास्ता है तो आप क्या करो, स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट को मीट करा दो। जैसे आप देखो स्टार्टिंग पॉइंट एट था और एंडिंग पॉइंट सी था, तो इन दोनों को मीट कराओगे तो ये distance आएगी आपकी चार किलोमीटर निकल के, मतलब चार किलोमीटर में ही पहुंच जाता। बट क्या ये बोलूं मैं सिर्फ चार किलोमीटर? नहीं बोल सकती मैं, क्योंकि मैम अभी तो आपने ये चीज बताई है कि अगर आप सिर्फ मैग्नीट्यूड बोलेंगी तो वो distance होगा, ना कि displacement. तो बेसिकली displacement बताने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, चार kilometre in east west north south, कौन सी उसमें डायरेक्शन है, तो मैं बोलूंगी चार किलोमीटर इन ईस्ट या चार किलोमीटर इन वेस्ट, इस तरीके से मैं बोलूंगी। तब जाके देखो यहाँ पे displacement कैसे लिखा हुआ है, फोर किलोमीटर टुवर्ड्स ईस्ट, मतलब कि चार किलोमीटर है ईस्ट की तरफ। डन। चमकी या नहीं चमकी ये चीज, जल्दी से बताओ भाई, इजी है ना distance and displacement, कुछ भी रटने की कोई भी जरूरत नहीं है, कोई ऐसे घबराने की जरूरत नहीं है। अब देखो for example in this case the actual length of the path covered by a man is five kilometre and three kilometre, मतलब एट किलोमीटर। मतलब ये बोल रहे हैं कि टोटल पाथ लेंथ कितनी है आपकी, एट किलोमीटर है। सो, जो distance होगी, distance is equal to path length, तो बेसिकली distance कितना है इसका, एट किलोमीटर है। हाँ, we will now discuss the problem in a different way. अब हम इस प्रॉब्लम को अलग तरीके से डिस्कस करते हैं जो अभी मैंने आपको बताया। When the man has reached point C, अब मान लो जब इंसान, वो जो आदमी था वो जब वो सी पॉइंट पर पहुंच गया, तो we want to know how far he is now from the starting point. अब हम ये जानना चाहते हैं कि वो अपने स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूर है। बेसिकली वो मैन जो था वो सी पर पहुंच गया, वो कैसे भी पहुंचा, वो आठ किलोमीटर करके पहुंचा, कैसे भी पहुंचा वो, अब वो पहुंच गया सी पॉइंट पे। अब हम ये जानना चाहते हैं कि उस सी पॉइंट से उस ए पॉइंट तक की distance कितनी है। हम्म how far the he is now from the starting point A, thus we want to know the shortest distance, इसलिए हमें सबसे शॉर्टेस्ट distance का पता करना पड़ेगा between A and C point. A और सी पॉइंट के बीच में मेरे को फिगर भी बताती हूँ मैं आपको। तो let us draw a straight line A C between A and C. अब हम क्या करेंगे स्टूडेंट, सबसे छोटी लाइन को ड्रॉ करेंगे। अब देखो आप इस फिगर में आप देख भी पा रहे होंगे, मान लो यहाँ से, या एक मिनट रुको इस वाली फिगर को, the length of the straight line A C. अब वो जो स्ट्रेट लाइन है मैंने आपको क्या बताया, मान लो आपके पास मान लो आपके पास ऐसे ऐसे यहाँ पे कोई भी ए पॉइंट था, ये ए मतलब ये ए प्लेस था, कोई ए प्लेस था ये, डन, ये ए प्लेस था। अब यहाँ से मान लो ये बंदा सी प्लेस पर पहुंचा, ये सी प्लेस पर पहुंचा, तो सी प्लेस यहाँ पर है, मान लो यहाँ पे सी प्लेस है, तो बेसिकली ये सीधा नहीं आया, ये ऐसा आया घूम घाम के ऐसे, हम्म ऐसा आया ये, जितना घूम घाम का आया। बट अब मान लो मुझे क्या पता करना है, मुझे पता करना है इसकी शॉर्टेस्ट distance, मतलब बिल्कुल शॉर्टेस्ट लेंथ पता करनी है मुझे इसकी कि सबसे शॉर्टेस्ट लेंथ क्या है, ये आया कैसे। तो मैं क्या करूंगी, मैं इस स्टार्टिंग पॉइंट से इसके एंडिंग पॉइंट को मिला दूंगी, तो this is the shortest distance. अब ये कितना भी घूम के गया हो, ये उसकी शॉर्टेस्ट distance है। तो बेसिकली ये जो मैंने लाइन यहाँ पे ड्रॉ करी है, हम इसको कंसिडर करेंगे displacement, और ये जो ऐसे कर्व्स हैं, ये जो ऐसे कर्व्स हैं, इसको हम लोग क्या कंसिडर करेंगे स्टूडेंट्स, distance. तो कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आपके पास कितना भी कर्वी रास्ता है, हम्म कितना भी, आपको अगर displacement चाहिए उसका, उस पॉइंट का, कि मतलब वो पोजीशन, मतलब उस बंदे की जो पोजीशन चेंज हुई है एक जगह से दूसरी जगह, तो आप बेसिकली वहां से उस स्टार्टिंग पॉइंट से उस एंडिंग पॉइंट तक एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, वो स्ट्रेट लाइन आपको बता देगी कि उस पर्सन का displacement कितना है। बस डायरेक्शन को मेंशन करना मत भूलेगा। समझ गए ये वाला पॉइंट? यस मैम, समझ में आ गया वाला पॉइंट। अब देखो, Thus, when a body moves from one point to another, the distance traveled refers to the actual length of the uh, in indirect path, whereas displacement references the straight line between the initial and final position. तो displacement initial and final position, initial क्या होता है, जो starting point होता है। देखो जैसे इस फिगर में देखो, तो this A place, ये जो A place है, मतलब ये जो A point है, ये इसका initial phase होगा। ये क्या होगा, ये initial point होगा, इसी को हम बोलेंगे starting point। और ये वाला जो होगा स्टूडेंट आपका जो सी प्लेस होगा, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, फाइनल पॉइंट या फाइनल, हाँ फाइनल पॉइंट या फिर एंडिंग पॉइंट या फिर एंडिंग पॉइंट। समझ गए वाला पॉइंट? यस मैम, ये चीज हम लोग को अच्छे से समझ में आ चुकी है। तो अब आपको समझ में आ गया। और जो आपका जो distance है, distance is basically your indirect path, जो आपका इनडायरेक्ट पाथ है, मतलब आप कहीं से भी आ रहे हैं, बस कहीं से भी आ रहे हैं। समझे वाला पॉइंट? यस मैम, हम लोग ये चीज समझ गए। इनडायरेक्ट पाथ जो है वो आपका क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, distance हो जाएगा। जैसे आप अगर इस फिगर में भी देख पा रहे होंगे स्टूडेंट्स, तो what you will clearly observe, मतलब एक और एग्जाम्पल आपको दे रखा है यहाँ पे कि मान लो ये एक टाउन ए है, और यहाँ से एक व्हीकल निकला, हम्म ये एक व्हीकल निकला यहाँ से। If a vehicle goes from town A to B, अब मान लो इस व्हीकल को, ये जो व्हीकल है ये ए से इसको बी पे जाना था, तो अगर इसको ए से बी पर जाना था तो ये कैसे ट्रैवल कर सकता है? Travelling on a road over the hill. अब ये क्या था, या तो ये हिल से जाए या फिर ये रोड से जाए, बाय रोड जाए, तो it will have to travel a distance of twenty five kilometre. अगर ये हिल से जाता है स्टूडेंट ऐसे पहाड़ों पे से होकर, तो इसको पच्चीस किलोमीटर का distance कवर करना पड़ेगा, और अगर ये वाया रोड जाता है तो इसको सिर्फ दस किलोमीटर का distance कवर करना पड़ेगा, मतलब पाथ लेंथ कवर करनी पड़ेगी। तो बेसिकली आपका displacement क्या है इसमें, displacement मैम आपने क्या बताया था, शॉर्टेस्ट distance. तो शॉर्टेस्ट distance यहाँ पे क्या है, दस किलोमीटर। तो मतलब कि मैम दस किलोमीटर इसकी क्या हो जाएगी, displacement हो जाएगी, अगर आपने डायरेक्शन भी ऐड कर दी तो। और ये जो है ये टोटल, ये टोटल है आपका, समझे वाला पॉइंट। आप distance तो दोनों हो सकते हैं, but if a vehicle goes from a town A to B on a straight road made through a tunnel, it will have to travel only ten kilometers. So in this case the distance traveled is twenty-five kilometer, whereas the displacement is only ten kilometer. तो समझ में आ गया वाला पॉइंट आप लोगों को या नहीं आया समझ में? जल्दी से बताओ। अगर हिल के ऊपर से जाएगा तो पच्चीस किलोमीटर लगेंगे, नीचे से जाएगा तो दस किलोमीटर लगेंगे। अब मान लो घूम के ऊपर से जा रहा था, बट हमने कहा भाई तू हिल के नीचे से भी तो जा सकता था ना वाया रोड, तो वो सिर्फ दस किलोमीटर पड़ता तुझे। तो शॉर्टेस्ट distance क्या होती है इन दोनों में मैम, दस kilometre is the shortest distance. तो अगर दस किलोमीटर शॉर्टेस्ट distance है तो मतलब कि मैम ये क्या हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका displacement. क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, ये आपका displacement हो जाएगा। समझ में आ गई ये चीज? यस मैम, ये चीज हमें समझ में आ चुकी है। देखो, so whatever be the actual length of the path followed by a moving body, displacement of the body is always represented by the shortest distance. कुछ भी पोजीशन हो, कुछ भी एक्चुअल लेंथ हो, displacement हमेशा उसकी शॉर्टेस्ट क्या होगी, शॉर्टेस्ट लेंथ होगी जो वो बॉडी कवर करेगी। Yes ma'am. फिर students, between the initial and final position, Thus when a body moves from one position to another, the shortest distance between the initial position and final position of the body along with direction is known as displacement. तो displacement basically क्या है, displacement जो है मैम वो distance है, वो पाथ लेंथ है जो इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक होती है, चाहे वो बॉडी कैसे भी ट्रैवल कर रही है, we don't care. Displacement बोलती है भाड़ में जाओ, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरे को सिर्फ इतना बताओ कैसे ट्रैवल कर रहे हो। शॉर्टेस्ट वो बोलेगा एंडिंग पॉइंट बताओ, आपका स्टार्टिंग पॉइंट बताओ, बस ये तुम्हारा displacement है, और सब तुम कहीं से भी घूम कर रहे हो मुझे फर्क नहीं पड़ता। समझे? यस मैम, ये चीज हम लोगों को समझ में आ गई है। Okay next, in the above example the shortest distance between the initial point A and the final point position of man is four kilometre. वही वाला जो पहला वाला एग्जाम्पल था उसमें फोर किलोमीटर की आई है जब आप कैलकुलेट करेंगे। So the displacement of man is four kilometre in the east direction. मैंने बोला डायरेक्शन भी मेंशन करनी पड़ेगी।
It is clear that distance travelled has only magnitude. इससे आपको एक चीज क्लियर होती है कि मैम सिर्फ distance के लिए मैग्नीट्यूड लगेगा, मतलब सिर्फ वैल्यू लगेगी, बट displacement के लिए वैल्यू के साथ साथ आपकी डायरेक्शन भी लगेगी, magnitude as well as the direction. Done, yes ma'am, समझ में आ गई ये चीज हम लोगों को। नेक्स्ट नेक्स्ट देखो मैं एक क्वेश्चन भी लेकर आई हूँ जिससे आपका distance and displacement वाला टॉपिक बहुत बढ़िया करके चमके। तो आओ देखते हैं। A man travel a distance of one point five meter towards east. Okay, एक मैन जो है स्टूडेंट वो one point five meter east में चल रहा है, टू पॉइंट मतलब two kilometre two metre south में and finally four point five meter towards east. तो ये बोल रहे हैं what is the total distance travelled. Total distance निकालने के लिए सब कुछ ऐड कर डालो, कुछ नहीं चाहिए, सब ऐड कर दो। तो पहले का आंसर कैसे निकालोगे? टोटल distance, टोटल distance कैसे निकालोगे? टोटल distance निकालोगे, क्या क्या था, कितना कितना किलोमीटर चला, वन पॉइंट फाइव चला, हमें फर्क नहीं पड़ रहा किस में जा रहा है तू, हमें तो सिर्फ तेरा मैग्नीट्यूड चाहिए और हमें किस चीज़ से मतलब नहीं है। फिर टू किलोमीटर चला, फोर पॉइंट फाइव किलोमीटर चला, ये टोटल जो इसका पाथ लेंथ है वही तो distance है ना इसकी, वही क्या है स्टूडेंट्स, इसकी distance है। अब कर लो जरा इसको ऐड, हम्म ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा two point five plus four point five, तो कितना हो जाएगा ये सेवन किलोमीटर। कितना हो जाएगा स्टूडेंट्स आपका ये सेवन किलोमीटर हो जाएगा। तो मतलब कि टोटल distance कितनी है, सात किलोमीटर। अब तुम कहीं भी जाओ भैया, तुम सेवन किलोमीटर चल चुके हो। तो पहला क्वेश्चन समझ में आ गया, यस मैम। अब आते हैं सेकंड वाले में, what is his resultant displacement. अब देखो displacement निकालना थोड़ा कैरी चीज बनेगी यहाँ पे, क्यों कि सबसे पहले आपको डायरेक्शन देखनी पड़ेगी, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ किस किस में चल रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप पाथ बनाओगे। कैसे, स्केल ले लो, कुछ भी ले लो, स्केल लो, पेपर लो और आ जाओ फिर मेरे साथ। पहले इसका स्क्रीनशॉट लो फिलहाल, तो स्केल लेने से पहले। तो देखो, तो टोटल distance एट, मेरा कैसा आ रहा था सात, रुको जरा, कैलकुलेशन मिस्टेक भैया, one point five four point five, कुछ गलत तो नहीं देख लिया मैंने, एंड टू, हाँ एट ही आएगा, सॉरी my bad, कोई दिक्कत नहीं है। आ जाओ नेक्स्ट, आ जाओ सेकंड वाले पे। To find the resultant displacement we should draw. अब देखो मान लो आपको रिजल्टेंट displacement निकालना है, रिजल्टेंट मतलब कि टोटल displacement कितना हुआ। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, उस पॉइंट को मार्क करना पड़ेगा डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग। मान लो ए बी सी मार्क कर लो। अब जैसे इस फिगर में देखो, इस फिगर में आप क्या देखोगे, आप इस फिगर में ये चीज नोटिस करोगे कि आपका यहाँ पर जो आपका ए था, हम्म अब मान लो वो ए से बी चला वन पॉइंट फाइव मीटर, तो स्केल लो, स्केल से मार्क कर लो। उसके बाद स्टूडेंट्स वो बी से सी चला टू किलोमीटर, फिर वो सी से डी चला फाइव पॉइंट फोर किलोमीटर, मतलब five point four point five kilometre. अब बेसिकली हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि मैम जो भी distance थी हमने क्या करा, उन distance को यहाँ पे लिख लिया। जैसे मान लो हमने बोला कि वो पर्सन का आपको रिजल्टेंट displacement निकालना है, क्या निकालना है आपको, आपको रिजल्टेंट displacement निकालना है। अब जब आपको रिजल्टेंट displacement निकालना है स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पे क्या चीज़ देखेंगे, हम ये चीज़ देखेंगे रिजल्टेंट displacement के लिए कि आपको शॉर्टेस्ट लेंथ चाहिए, वो कितना भी चले हो आपको शॉर्टेस्ट लेंथ चाहिए। तो हम ये बोल रहे हैं कि मान लो वो पर्सन जो था, मतलब ए प्लेस से चला, किससे चला स्टूडेंट्स, वो ए प्लेस से चला। जब वो ए प्लेस से चला, जब वो ए प्लेस से चल रहा है तो हम यहाँ पे क्या चीज़ देख रहे हैं, वो ए से बी चला, मान लो वन पॉइंट फाइव किलोमीटर मतलब मीटर, डन। फिर वो बी से सी चला, मान लो वो बी से सी चला, वो कितना चला, टू किलोमीटर, टू मीटर। हम्म फिर वो सी से डी चला, तो वो कितना चला स्टूडेंट, वो डायरेक्शन के अकॉर्डिंग बता रही हूँ मैं इस तरीके से, तो कितना चला स्टूडेंट्स, वो चला आपका फोर पॉइंट फाइव मीटर। कितना चला स्टूडेंट्स, फोर पॉइंट फाइव metre चला। अब वो one point five two four point five इतना चल गया। अब बेसिकली ये तो उसके क्या थी, ये तो टोटल distance थी उसकी, टोटल क्या थी स्टूडेंट्स, ये उसकी distance थी। ये तो टोटल कितना आया था, एट किलोमीटर आया था निकल के। बट हमें तो क्या चाहिए, हमें चाहिए displacement. तो बेसिकली अगर हम लोगों को displacement चाहिए तो हमें क्या करना पड़ेगा, मैंने क्या बताया, displacement निकालने के लिए शॉर्ट इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से मिला डालो। क्या करना है, करना यह है कि इनिशियल पॉइंट को फाइनल पॉइंट से मिलाना है। तो अब मान लो आपको displacement पता करना है, तो displacement मैंने आपको क्या बताया, इनिशियल पॉइंट से लेके फाइनल पॉइंट तक को भाई एक स्ट्रेट लाइन खींच डालो, displacement मिल जाएगा। इसका मतलब मैम अगर मैंने इस ए पॉइंट से इस डी पॉइंट को मिला दिया तो क्या displacement मिल जाएगा? करेक्ट, मिल जाएगा displacement. बस डायरेक्शन मेंशन कर देना, ईस्ट टू वेस्ट जो भी होगी ये। हम्म तो this is, इस तरीके से आपका रिजल्टेंट displacement निकल कर आ जाएगा। तो ऐसे क्वेश्चन को आपको ऐसे सॉल्व करना है। डन? यस मैम, समझ में आ गया हम लोगों को, स्क्रीनशॉट ले लो आप। तो भाई ऐसा क्वेश्चन भी कर लोगे, अगर ऐसा क्वेश्चन इन एग्जाम्स आएगा तो आप इजीली इसको सॉल्व कर सकते हो। तो now the resultant displacement can be found by joining starting A point, और फिर आप उसको स्केल से मेजर कर लेना। जब आप उसको स्केल से मेजर करोगे स्टूडेंट्स तो आपको आंसर मिल जाएगा। देखो, to find the resultant displacement we should draw a map of a man movement by choosing a convenient scale. आप अपनी मर्जी से स्केल लो और उसके हिसाब से करो। जैसे मान लो आप वन सेंटीमीटर को आप वन मीटर रिप्रेजेंट कर रहे हो, वही भाई थोड़ा ग्राफ वाली बात हो जाएगी। Then one point five can be represent by one point five centimetre. वही अब मीटर तो आपको मिलेगा नहीं ना स्केल में, सेंटीमीटर ही मिलेगा। तो आपने वन मीटर को वन सेंटीमीटर मान लिया है, तो इसका मतलब कि वन सेंटीमीटर को आप क्या रिप्रेजेंट कर रहे हो, वन पॉइंट फाइव मीटर को आप वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर नापोगे स्केल में, तो आप सेंटीमीटर के अकॉर्डिंग बना लेना इसको। हम्म फिर टू मीटर को टू सेंटीमीटर ऐसी कर लोगे, जैसे आप करते हो ग्राफ वगैरह बनाते हो ना, ऐसे हम स्केल मेजर करते हैं। जैसे मान लो, अगर मान लो बोलूँ आपसे कि एक स्केल आप मेजर कर रहे हो, मतलब एक वो जो बॉक्स होता है मान लो फाइव सेंटीमीटर का, तो इस तरीके से जो हम करते हैं वो हम लोग इसमें करेंगे। We draw one point five centimetre long line, फिर वो ये आप उस स्केल के थ्रू ऐसी लाइन बना लेना, हाँ, और वो आपका पूरा पूरा एक मैप बन के तैयार हो जाएगा, जैसे मैंने अभी आपको पीछे दिखाया था इस तरीके का कुछ। उसके बाद अब रिजल्टेंट displacement आप कैसे नापेंगे, ए पॉइंट से लेके डी पॉइंट तक स्केल रखना और नाप देना, बस मिल जाएगा आपको रिजल्टेंट displacement.
A with the finishing point D. Thus the line A D represent the final displacement of the man. Let us measure the length of line A D. It is found to be six point three. और ये मेजर करने के बाद आपकी सिक्स पॉइंट थ्री आ जाएगी। तो आप यहाँ से क्या देखेंगे, तो आपका फाइनल displacement क्या होगा, सिक्स पॉइंट थ्री मीटर हो जाएगा उसके डायरेक्शन के towards. Done? Yes ma'am. Please note that whatever whenever a body travels along a zigzag path, चाहे बॉडी zigzag path में ट्रैवल कर रही है स्टूडेंट्स, जो फाइनल displacement होगा is obtained by joining the starting point and finishing point of the body by a straight line. तो हम यहाँ पे देखेंगे आपका जो फाइनल displacement होगा, आपको वो इनिशियल पॉइंट से आपको फाइनल पॉइंट को जोड़ना पड़ेगा, तभी जाके आपको क्या मिलेगा स्टूडेंट्स, displacement मिलेगा। समझ में आया भाई? distance and displacement चमका चुकी हूँ मैं तुम लोगों का। देखो इतना आसान है distance and displacement, कुछ भी टफ नहीं है distance and displacement के अंदर स्टूडेंट्स। अगर आपको सेशन पसंद आया तो भाई लाइक कर दो सेशन को। मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ आपको बहुत ईजी तरीके से physics को पढ़ाने की स्टूडेंट्स। physics is basically, मैंने आपको बताया था, थियोरी प्लस न्यूमेरिकल्स। सिर्फ थियोरी से कुछ नहीं होगा, सिर्फ न्यूमेरिकल से कुछ नहीं होगा, दोनों का ही मिक्सचर आपको physics में टॉप करवाएगा। ये मैं आपको बता रही हूँ, ये एक रामबाण इलाज है physics का। और स्टूडेंट्स वापस से एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि magnet brains आपको प्रोवाइड कराता है फ्री ऑफ कॉस्ट एजुकेशन। अगर आप लोग cbse बोर्ड से आते हैं तो हम आपको के जी से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की free of cost classes provide कराते हैं। अगर आप लोग स्टेट बोर्ड से आते हैं जैसे कि M P board, U P board, Bihar board, Delhi board and Rajasthan board, तो हम आपको प्रोवाइड कराते हैं सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्व तक की फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस। और स्टूडेंट्स अगर आपको e books and e notes चाहिए उसका लिंक भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाकर उसको वहां से ईजिली अवेल कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स वापस से एक और चीज़ बताना चाहती हूँ कि आप हमें फॉलो कर सकते हैं through YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp. इन सब के थ्रू आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट सेशन में, ऐसी धमाकेदार सेशन वो रहेगा हमारा। तो जब तक बने रहेगा मेरे साथ magnet brains पर। Thank you so much.